अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। तो आज हम जी सोशल स्टडी को कंटिन्यू करते हैं। क्लास 5 का चैप्टर नंबर हम 2 पढ़ेंगे। इस चैप्टर का नाम है the physical region of Pakistan and the world regions. Important chapter है, बहुत सारी इम्पॉर्टेंट बातें हैं, तो इसको आज हम कंप्लीट करेंगे इंशाल्लाह। तो स्टार्ट करते हैं जी। अगर वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक कर लें ताकि आपको टाइमली नोटिफिकेशन मिल सके। स्टार्ट करते हैं जी। यहाँ स्टार्ट इन्होंने इस तरीके से किया है कि जैसे हमारे फेस पे डिफरेंट फीचर्स होते हैं, मतलब फीचर्स होते हैं, जैसे आई है, ईयर्स हैं, हर इसी तरीके से हर एक एनवायरनमेंट के डिफरेंट फीचर्स होते हैं। तो इन्वायरमेंट के हिसाब से अगर हम देखें तो दो मेन आपके टाइप ऑफ फीचर्स हैं, एक है नेचुरल और एक है कल्चरल। ठीक है, याद रखें, एक नेचुरल है और एक कल्चरल है। अब सबसे पहला क्वेश्चन ये कि रीजन हम किसको बोलते हैं। रीजन बेसिकली एक ऐसा एरिया होता है जिसमें एक या एक से ज़्यादा कॉमन नेचुरल या कॉमन कल्चरल फीचर्स या करेक्टरिस्टिक्स हों। ऐसा एरिया जिसमें एक या एक से ज़्यादा कॉमन नेचुरल या कल्चरल फीचर्स हो या करेक्टरिस्टिक्स हो, उसको हम रीजन बोलते हैं। रीजन बेसिकली शेयर करता है कॉमन फिजिकल फीचर्स। जब वो कॉमन फिजिकल फीचर्स शेयर करता है तो उसको हम फिजिकल रीजन बोलते हैं। जैसे इक्वेटोरियल रीजन एक नेचुरल रीजन है और वो सिचुएटेड है between 5 degree north and 5 degree south. तो ये आपका फिजिकल रीजन का एग्जांपल है और that is the natural region. ठीक है, अब ये जो रीजन है जिसको हमने इक्वेटर कहा, इसमें जो उसका आसपास एरिया होगा उसमें सिमिलर क्लाइमेट होगा। ठीक है, अब इसी तरीके से वो सारे एरिया जो हाई लैंड पे हो उनको हम माउंटेनियस रीजन बोलते हैं। अब ऐसा एरिया जो हाई हो, हाई लैंड पे हो, ऐसा जितना भी जहाँ पे भी हो, चाहे वो पाकिस्तान में हो, इंडिया में हो, कहीं पे भी हो, ऐसा एरिया जो हाई लैंड पे हो उसको हम पूरे को माउंटेनियस रीजन बोलेंगे। ऐसा नहीं कि पाकिस्तान में कोई ऐसा एरिया है जो हाई है उसको हम माउंटेनियस रीजन बोलेंगे और इंडिया में कुछ और बोलेंगे, जी नहीं। ठीक है, अब रीजन्स जो है वो शेयर करता है कल्चरल फीचर्स, जैसे लैंग्वेज है या पॉलिटिकल सिस्टम है, ये सारे आपके कल्चरल रीजन्स हैं। फॉर एग्जांपल इन्होंने नीचे बहुत ज़बरदस्त किस्म का एक एग्जांपल दिया है यहाँ पे। जैसे ये कह रहे हैं कि अगर हम ईस्ट अफ्रीका में देखें तो वहाँ पे ज़्यादातर जो है इंग्लिश बोली जाती है। अब जबकि वेस्ट अफ्रीका में देखें तो वहाँ पे जो है फ्रेंच बोले जाते हैं। तो ऐसा एरिया जहाँ पे ईस्ट अफ्रीका, जहाँ पे इंग्लिश बोला जाता है, तो उस मतलब उसको ईस्ट अफ्रीका को ऐसा एरिया बोला जाता है जहाँ पे इंग्लिश बोली जाती है, इंग्लिश स्पीकिंग रीजन। और ऑन the other hand जहाँ पे वेस्ट अफ्रीका है जहाँ पे फ्रेंच बोली जाती है उसको फ्रेंच स्पीकिंग रीजन बोला जाता है। आगे जी यहाँ से बहुत इंपॉर्टेंट बातें स्टार्ट हो रही हैं। अगर पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान के कुछ मेजर फिजिकल रीजन्स हैं। अब यहाँ पे 5 हैं, ठीक है। वो कौन से हैं, उनको इन 5 में डिवाइड किया गया है इन फिजिकल फीचर्स पाकिस्तान को। सबसे पहले माउंटेनियस रीजन, सेकंड है प्लेटियस रीजन, थर्ड है इंडस प्लेन्स, चौथा है कोस्टल रीजन और पांचवा है डिजर्ट रीजन। अब कोस्टल रीजन आपको पता है जो साहिली पट्टी जिसको हम बोलते हैं, डिजर्ट रीजन जो रेगिस्तान जिसको हम बोलते हैं, माउंटेनियस रीजन जो माउंटेन, यह ऐसे तो बहुत ईजी है, लेकिन इसके अंदर इनके भी कुछ पार्ट्स हैं, इनके भी कुछ नाम हैं, उसके भी कुछ इंपॉर्टेंस हैं। अब हम उनको देखेंगे, ठीक है। सबसे पहले किसके बारे में पढ़ेंगे, माउंटेनियस रीजन के बारे में पढ़ेंगे। अच्छा, सबसे पहली लाइन में इन्होंने लिखा है कि अगर हम नॉर्थ या नॉर्थ ईस्ट या नॉर्थ वेस्ट में देखें पाकिस्तान के नॉर्थ, नॉर्थ ईस्ट या नॉर्थ वेस्ट में देखें तो आपको बहुत ज़्यादा जो है माउंटेन्स मिलेंगे। अब यहाँ पे, अब I don't know आप लोगों में से कितने लोगों ने मेरी वो वीडियो देखी हुई है जिसमें मैंने डायरेक्शंस वगैरह का बताया था, तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा रिपीट कर दूँ ताकि इजी हो जाए। अच्छा, मैं यहीं पे बना लेती हूँ। ये आपके चार होते हैं नॉर्थ, मतलब डायरेक्शन, ये नॉर्थ, ये आपके ईस्ट, ये वेस्ट, ये आपका साउथ। अब ये वाला जो रीजन होगा इसको हम बोलेंगे क्या, नॉर्थ ईस्ट, इस वाले को नॉर्थ वेस्ट, ठीक है, इस तरीके से यहाँ साउथ वेस्ट और इस तरीके से साउथ ईस्ट। तो अब इस हिसाब से ये जो नॉर्थ है ये वाला एरिया, और नॉर्थ ईस्ट मतलब ये वाला एरिया पाकिस्तान का, और नॉर्थ वेस्ट मतलब ये वाला जितना भी एरिया है आपका, ये सारा आपका माउंटेनियस रीजन है, ठीक है। और यहाँ पे जो है 3 माउंटेन रेंजेस मौजूद हैं, ठीक है। माउंटेनियर रीजन तो है, लेकिन उस माउंटेनियर रीजन में भी 3 जो है माउंटेन रेंजेस मौजूद हैं। सबसे पहला जो है वो है हिमालयाज है, सेकंड है कराकोरम, थर्ड है जी हिंदू कुश, आपने बहुत सुना होगा। अब अगर हम हिंदू कुश के साउथ में देखें तो वहाँ पे जी कोहे सफ़ेद रेंज मौजूद है, ठीक है। मैं इसको हाईलाइट करती जाऊँ ताकि ये थोड़े से नाम आपने याद रखने, हो सकता है पेपर में आ सकता है एग्जाम में कि कोहे सफ़ेद कौन से रीजन में है, तो कोहे सफ़ेद जो है हिंदू कुश रीजन में है, ये आप लिखते जाएं साथ साथ। और हिंदू कुश में आपका सुलेमान सुलेमान रेंज भी है, ठीक है, रीजन नहीं, सुलेमान रेंज और कोहे सफ़ेद रेंज। तो ये को दोनों कहाँ पे है? ये आपके हिंदुकश माउंटेन रेंज पे मौजूद है। अब इन दोनों के बीच में, मतलब इन दोनों के नहीं, सॉरी, जो माउंटेन्स के बीच में जो है एक डीप रिवर वैलीज होती हैं। अब हिमालयाज़ के बारे में पढ़ते हैं। हिमालयाज़ जो है वो आपका नॉर्थ ईस्ट में मौजूद है। इसको अगेन तीन और रेंजेस में डिवाइड किया गया है। अब on the basis of their height अगर हम सबसे पहले देखें, जो ग्रेट हिमालयाज़ है इनकी सबसे ज़्यादा हाइट है। उसके बाद लीजर हिमालयाज़ इसकी मतलब ग्रेट हिमालय से थोड़ी कम है, लेकिन सब हिमालय से ज़्यादा है, और सब हिमालय सबसे उसकी हाइट जो है वो कम है। तो सबसे पहले सब हिमालयाज़ को ही पढ़ते हैं। सब हिमालयाज़ जो है वो साउथर्न रेंज है हिमालयाज़ का, ये रावलपिंडी में, डिस्ट्रिक्ट रावलपिंडी में है और इसकी हाइट 600 टू 1200 मीटर है अबव the C level. उसके बाद लीजर हिमालयाज़ जो है इसको ये बेसिकली सब और ग्रेट हिमालयाज़ के बीच में आता है। ये भी जो है रावलपिंडी में, लेकिन नॉर्थ की तरफ, और इसमें ये जो है 1800 से 4600 मीटर अबव इसकी सी लेवल है। उसके बाद जो है ग्रेट हिमालयाज़ जो है ये आपका कोहिस्तान रीजन में आता है, कोहिस्तान एरिया डिस्ट्रिक्ट में, sorry not region, Kohistan district में आता है। इसके ऊपर हर साल जो है स्नो होती है और इसकी हाइट अगर हम देखें तो वो है 6500 मीटर अबव सी लेवल। लेकिन इसमें जो इम्पोर्टेंट बात है जो आपको याद रखने वाली है वो ये है कि इनमें से कौन से जो आपके जो रीजन्स हैं या फिर आप हाँ रीजन्स हैं जो वो इसमें मरी वगैरह, नथिया गली या ये आपके कहाँ पे, ठीक है, ये सारे के सारे जो है ना आपके मौजूद हैं लेज़र हिमालयाज़ में। अब वो क्यों हैं? क्योंकि वहाँ पे एक जो क्लाइमेट है वो थोड़ा कूल होता है और उसको थोड़ा सा डेवलप किया गया है। तो मरी, नथिया गली वगैरह आपके यहाँ पे, और ऑब्वियसली सबको पता है कि जो टूरिस्ट वगैरह है वो वहाँ पे ज़्यादा जाते हैं। उसके बाद आ जाते हैं हम कराकरा माउंटेन्स की तरफ। कराकरा माउंटेन्स जो है वो मौजूद है कश्मीर के नॉर्थ की तरफ और गिलगित बल्तिस्तान एरिया में। अब ये जो माउंटेन्स हैं ये बहुत ज़्यादा हाई होते हैं और K2 जो है बेसिकली सेकंड हाईएस्ट माउंटेन है दुनिया में, सबको पता है, और इस पार्ट ऑफ this region, मतलब ये K2 जो है बेसिकली कराकरम माउंटेन का पार्ट है। ये सवाल बहुत सारे टेस्ट में आ चुका है।
तो आपने इस सवाल को अपने जहन में रख देना है कि K2 जो है बेसिकली कराकोरम माउंटेन्स का पार्ट है। अब ये जो माउंटेन पीक्स हैं, जैसे K2 जो है वो कवर होती हैं पूरा पूरा साल स्नो के साथ, और क्योंकि जो कराकोरम माउंटेन है वो बहुत ज़्यादा मतलब अगर हम कहें कि पीक पे होता है, उसका एल्टीट्यूड बहुत ज़्यादा होता है, तो बहुत मुश्किल होता है वहाँ तक पहुँचना, ठीक है। तो वहाँ पे जो डिफरेंट पासेस बनाई गई हैं, पैसेजेस बनाए गए हैं, जिसमें जो है मेन है कराकोरम हाईवे है, जिसको highest road in the world का नाम दिया गया है। वहाँ से ट्रांसपोर्टेशन वगैरह होती है बिटवीन पाकिस्तान एंड चाइना। तो यहीं से देखिए दो सवाल तो बहुत मेन है, एक K2 वाला है और दूसरा कि कराकोरम हाईवे दुनिया का हाईएस्ट रोड है इन the world. सही। अब हम आ जाते हैं आगे हिंदूकश माउंटेन्स की तरफ। अब हिंदूकश माउंटेन्स जो हैं वो basically north west of Pakistan में मौजूद हैं। ये mountains form a border between Pakistan and Afghanistan. ये किस्म का बॉर्डर की तरह काम करते हैं बिटवीन पाकिस्तान एंड अफ़गानिस्तान। और इसकी जो हाईएस्ट पीक है इस हिंदूकश माउंटेन्स की, जिसको ट्रिच मीर कहा जाता है, जो चित्राल में मौजूद है, ठीक है। I am hoping कि मैं प्रोनाउंस सही कर रही हूँ, लेकिन आपने जहन में रखना है कि हिंदूकश की जो हाईएस्ट पीक है उसको ट्रिच बोला जाता है, ट्रिच मीर, जो चित्राल में लोकेटेड है। अब जिस तरीके से कराकोरम माउंटेन और जो the mountain peak of the Hindu Kush mountain also cover with the snow, और वहाँ पे बहुत हल्की फुल्की वेजिटेशन होती है, मतलब वेजिटेशन कि वहाँ पे कोई क्रॉप वगैरह हो सके। वहाँ से जो है रिवर्स भी निकलती है, जिसमें काबुल है या स्वात जो है वो नीचे माउंटेन से नीचे की तरफ डाउन जो है वो फ्लो करती हैं। और वहाँ पे जो वैलीज़ हैं, फिर वहाँ पे जो लोग रहते हैं, स्वात वैली है या चित्राल वैली है, वो वहाँ पे रहते हैं और वहाँ पे अपना मतलब अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। अब दूसरे माउंटेन्स और हिल्स भी हैं। अगर हम south of the Hindu Kush mountain में देखें तो वहाँ पे जो हमने ऊपर भी पढ़ा कोहे सफ़ेद रेंज मौजूद है वो, एंड वज़ीरिस्तान हिल मौजूद है। ये जो माउंटेन्स हैं ये बेसिकली बॉर्डर हैं बिटवीन पाकिस्तान एंड अफ़गानिस्तान। और वहाँ पे बहुत फेमस एक हम पास भी है जिसको हम खैबर पास बोलते हैं, जो लिंक करती है पाकिस्तान एंड अफ़गानिस्तान को। और वहाँ पे थोड़ा बहुत इरिगेशन का सिस्टम भी है, वहाँ पे लोग जो है वीट, राइस, शुगर केन वगैरह या टोबैको वो भी ग्रो करते हैं। आगे देखें साउथ की तरफ, between south further south between the Indus plain and Balochistan plateaus lie the Suleiman mountain and the Kirthar hill. अगर हम बलूचिस्तान और इंडस प्लेन के बीच में देखें तो आपका Suleiman mountains and Kirthar hills मौजूद हैं और वहाँ पे मिनरल्स, लाइमस्टोन मिनरल लाइमस्टोन और डिफरेंट चीज़ें जो है वहाँ पे मिलती हैं और फिर वहाँ पे सीमेंट वगैरह भी बनता है। अब आते हैं सेकंड पार्ट की तरफ, which is the plateaus. अब ये हाई लैंड है लेकिन फ्लैट होता है टॉप की तरफ, जिसको हम प्लेटू या टेबल लैंड भी बोलते हैं। अब पाकिस्तान में दो हैं, एक है आपका पोटवार प्लेटू और दूसरा बलूचिस्तान प्लेटू, ठीक है। ये मैं हाईलाइट कर लेती हूँ। अब पोटवार आपका कहाँ है? ये basically between the Indus and Jhelum river के बीच में है। ये 300 टू 600 मीटर हाई है और वहाँ पे हल्की फुल्की बारिश होती है और इस वजह से फिर वो जो एरिया है वो सूटेबल नहीं है एग्रीकल्चर के लिए। वहाँ पे भी डिफरेंट मिनरल्स वगैरह मौजूद है, जैसे नेचुरल गैस, मार्बल, लाइमस्टोन मिलते रहते हैं। और ये जो है रावलपिंडी और मैनी सिटीज़ लाइक रावलपिंडी और इस्लामाबाद वगैरह जो है वहाँ पे डेवलप्ड हैं। उसके बाद हम बात करते हैं बलूचिस्तान प्लेटू की, तो वो आपका वेस्ट ऑफ सुलेमान माउंटेन्स और खीरथर हिल की तरफ मौजूद है और 600 टू 900 मीटर अबव है। वहाँ पे हल्की फुल्की बारिश होती है पूरा साल और वहाँ पे पानी की बहुत ज़्यादा कमी होती है। वहाँ पे सरफेस जो है वो रॉकी है, मतलब पथरीला जिसको बोलते हैं, तो वो एग्रीकल्चर के लिए बिल्कुल भी फिट नहीं है। तो कुछ एरियाज़ हैं जहाँ पे वो अपना उगाते उगाते हैं और वहाँ पे अंडरग्राउंड इरिगेशन सिस्टम मौजूद है जिसको कैरिज या कर्ज बोलते हैं और वहाँ पे कोल, गैस, कॉपर वगैरह भी निकलता है। अच्छा, अब हम आगे देखें तो आगे ये जी बात करें इंडस प्लेन की। रिवर इंडस 2700 किलोमीटर लॉन्ग है, ये भी पॉइंट याद रख लें, क्वेश्चन आ सकता है कि इंडस रिवर कितना बड़ा है, तो वो 2700 लॉन्ग के हिसाब से, लेंथ के हिसाब से। और ये स्टार्ट होता है हिमालय माउंटेन से जो तिब्बत में है एंड इंटर होता है पाकिस्तान में नियर गिलगित, ठीक है। और जब वो पाकिस्तान में इंटर होता है तो इंडस आपका नैरो हो जाता है और कह रहे हैं आगे, और जब नैरो हो जाता है तो बहुत तेज़ी से फ़्लो करना शुरू करता है और फिर जैसे फ़्लो करता जाता है तो आगे और रिवर्स और स्ट्रीम्स वगैरह ज्वाइन करते हैं। और यहाँ पे जो है जो sediment deposit by the river, sediment कहते हैं पत्थर वगैरह को, जो पत्थर वगैरह जो है वो डिपॉजिट करता है river Indus and tributaries have caused the formation of the Indus plain. अब इंडस प्लेन किसकी वजह से बन रहे हैं? जो पत्थर वगैरह आ रहे हैं या जो मतलब जो बहता हुआ आ रहा है मटेरियल वगैरह, उसकी वजह से बनते हैं। अगर हम इंडस प्लेन को देखें तो फिर इसको फर्दर उन्होंने डिवाइड किया है तीन हिस्सों में, एक है upper Indus plain, lower Indus plain and Indus deltaic plain. अब अपर इंडस प्लेन क्या है? ये एरिया है जहाँ पे सतलज, रावी, चिनाब, झेलम जो है वो बहते हैं और जो रिवर, मतलब जो एरिया होता है ना दो रिवर के बीच वाला, उसको हम डोएब बोलते हैं, डोएब। और ये बहुत फर्टाइल एरिया होता है, वहाँ पे बहुत अच्छी खासी जो है ज़रख़ेज़ी ज़मीन होती है। और एट मथन कोट में देखें तो रिवर इंडस ज्वाइन करती है, joined by its stream tributaries beyond Mithankot the river Indus flow alone. मतलब मथन कोट से आगे चले जाएं तो फिर वहाँ पे जो है इंडस फ्लो अकेला ही बहता है। और ऐसा एरिया जहाँ पे अकेला बहता है इंडस रिवर, उसको हम बोलते हैं लोअर इंडस प्लेन। और the Indus deltaic plane तब बनता है जब रिवर इंडस फ्लो करता है अरबियन सी में। अब देखिए तीन चीज़ें हैं याद रखने की। जब आपका इंडस रिवर दूसरे रिवर के साथ मिलकर बहता है तो उसको हम बोलते हैं अपर इंडस प्लेन। मैं आपको दोबारा दिखा दूँ, हाँ ठीक है, अपर इंडस प्लेन। जब आपका इंडस रिवर अकेले फ्लो करता है तो उसको हम बोलते हैं लोअर इंडस प्लेन। अब वो एरिया जहाँ पे इंडस रिवर जाकर समंदर से मिलता है, उनके बीच में ज्वाइनिंग होती है, तो उस एरिया को हम बोलते हैं इंडस डेल्टिक प्लेन। और मतलब अगर हम यहाँ अरबियन सी में जो वाला एरिया है, ठीक है, और फिर वहाँ पे ही जो आपके ऐसे एरिया में जो डेल्टिक प्लेन वाला एरिया है, यहाँ पे आपके मैंग्रोव फॉरेस्ट भी मौजूद है। उसके अलावा अच्छा, अब आगे देखें तो लार्जेस्ट कैनाल सिस्टम भी मौजूद है इंडस प्लेन में। यही largest canal system of the world, ठीक है, वो भी मतलब खुदा हुआ है इंडस प्लेन में। और वहाँ यहाँ पे जो है बहुत ज़्यादा नेटवर्क है कैनाल्स का जो प्रोवाइड करते हैं पंजाब और सिंध के फार्मर्स को अच्छा खासा पानी एग्रीकल्चर के लिए। और फार्मर्स जो है डिफरेंट प्रोडक्ट्स वगैरह वहाँ पे जो है अपना काम वाम करते हैं या जो भी उनका है ग्रो करते हैं फसल। उसके बाद है कोस्टल रीजन। कोस्टल रीजन अगर हम पाकिस्तान की बात कर रहे हैं तो वो आपका बलूचिस्तान तो शाह बंदर मतलब खींचता है, अगर हम जिसको कहें, बलूचिस्तान से लेकर आपका शाह बंदर इन सजावल सिंध की तरफ आता है। ये आपका पूरा एरिया जो है वो कोस्टल एरिया है। अगर हम किलोमीटर में बात करें तो ये 1050 किलोमीटर आपका इतना बड़ा बनता है। और कराची जो है बेसिकली वो कोस्ट लाइन एरिया है। तो Karachi basically coast line area है और वो it is a natural water channel and has been made into sea port, ठीक है। अब सी पोर्ट भी है वहाँ पे, जैसे बिन कासिम पोर्ट है और ग्वादर पोर्ट है। यहाँ पे एक आपको बता दूँ, ग्वादर पोर्ट हमने लिया था ओमान से, तो ये भी आप याद रख लें, ठीक है। और इसी कोस्ट के साथ ये तो डेवलप हो रहे हैं और Why? Because of the trade with other countries. और इनका भी एक अपना अच्छा खासा रोल है for the economic development of the country. और because of the सी, क्योंकि इस कोस्ट के साथ समंदर भी बहता है, तो यहाँ के ज़्यादातर लोग जो फिशिंग वगैरह में के प्रोफेशन में मुंसलिक हैं। उसके बाद आ जाते हैं last, which is the Thar desert region. अब जो डेजर्ट है वो एक ऐसी एरिया होती है जो बहुत गर्म होती है और ड्राई होती है, और because क्योंकि वहाँ पे पानी इतना नहीं होता, पानी नहीं होता तो इस वजह से वेजिटेशन वगैरह भी बहुत कम होती है और टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है। पाकिस्तान में जो है तीन बड़े डेजर्ट मौजूद हैं, जिसमें थर चोलिस्तान है, जो चोलिस्तान जीप रैली भी होती है, दूसरा आपका थल है और जो तीसरा आपका शगी खारा है। अच्छा, मैंने ये पहली बार नाम सुना है, बाकी थल और थर का तो हम सुनते आ रहे हैं। थर चोलिस्तान डेजर्ट आपका पंजाब एंड सिंध के ईस्टर्न पार्ट ऑफ की तरफ है और herding is the common occupation of the people. उसके बाद थल डेजर्ट जो है बेसिकली इंडस और झेलम रिवर के बीच में है और ये अनइरिगेटेड एग्रीकल्चर मतलब एरिया है। वहाँ पे लोग इरिगेशन का कोई सिस्टम नहीं, जो भी करते हैं अपनी तरफ से वहाँ पे खेती बाड़ी करते हैं। उसके बाद हम आ जाते हैं जो लास्ट है, that is the, कहाँ गया, हाँ, शागी खारान, वो आपका western part of Balochistan plateau, जो मोस्टली ड्राई और बैरन, बैरन मतलब बंजर है बिल्कुल, ठीक है, वहाँ पे कोई नहीं था। तो थर आपका पंजाब और सिंध के साउथ ईस्टर्न पार्ट ऑफ की तरफ है और थल जो है आपका झेलम रिवर और इंडस के बीच में है और छागी आप खारा आपका बलूचिस्तान प्लेटू की तरफ है, ठीक है। बाकी आपको मैं गारंटी के साथ कह सकती हूँ कि आपको पता होगा कि इनकी लाइफ वहाँ पे कैसी है, माउंटेन में जो लोग रहते हैं उनकी कैसी ज़िंदगी होती है और जो थर में रहते हैं उनकी ज़िंदगी कैसे है। तो I think इसको करने की ज़रूरत नहीं है। बाकी इंशाल्लाह मैं ज़रूर बाकी ये वाला जो है आप थोड़ा सा इसको स्क्रीनशॉट निकाल कर पढ़ लीजिएगा, इसमें भी कोई इतना कुछ ख़ास है नहीं, लेकिन फिर भी ठीक है जी। उम्मीद है आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। ये भी आप देख लें इंटरडिपेंडेंस इन the world, ये बहुत छोटे छोटे हैं, इंपोर्ट किसको बोलते हैं, एक्सपोर्ट किसको बोलते हैं, इसकी वजह से आपको पता है हमारी इकोनॉमी अच्छी होती है। तो ये बहुत छोटी छोटी चीज़ें हैं। तो I hope आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है लाइक करें, कमेंट करें, दूसरे के साथ ज़रूर शेयर करें। मुझे अपनी दुआ में याद रखें। अब हाज़िर होंगी मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।